हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल द नेक्स्ट लेवल में। आज के वीडियो में हम Rajasthan ke lok देवी और लोक देवताओं के इम्पॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं, जो कि Rajasthan में आने वाले एग्जाम्स में आपकी काफ़ी मदद करेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, आपके लिए यूज़फुल होता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया हुआ है, और अच्छा लगने पे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं सीधे वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, किस देवता की ख्याति चार हाथ वाले देवता के रूप में हुई? तो इसका ऑप्शन है मल्लीनाथ जी, कल्ला जी, फत्ता जी या रूपनाथ जी। तो ये पटवारी 2011 का प्रश्न है। तो इसका आंसर है option number B, Kalla ji. Question है, वे कौन से देवता हैं जिनकी आराधना इसलिए की जाती है क्योंकि उन्होंने गुजरों की मेवा से गायें छुड़वाने हेतु अपनी जीवन की आहुति दी? ऑप्शन है गोगा जी, तेजा जी, पाबू जी या मल्लीनाथ जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेजा जी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और तेजा जी को किस देवता के नाम में जानते हैं हम लोग? तो तेजा जी को सांपों के देवता के नाम पे जाना जाता है, आप याद रखेंगे। इन्होंने गाय छुड़वाने के लिए अपनी जीवन की आहुति दी थी, लेकिन इन्हें जाना जाता है सांपों के देवता के नाम से। तेजा जी की पत्नी पेमड़ की सखी लछवा भोजड़ी के गायों को मेवों ने पकड़ लिया था और उसी को छुड़वाने के लिए इन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी थी। क्वेश्चन है, Rajasthan के किस लोक देवता का संबंध कोलू गांव से है? ये सूचना सहायक 2013 का प्रश्न है। ऑप्शन है तेजा जी, रामदेव जी, गोगा जी या पाबू जी। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Pabu ji. Pabu ji का जन्म स्थान कोलूमंड गांव है तथा इनका मेला भी कोलू गांव में ही लगता है। क्वेश्चन है, किस देवता के मंदिर की बनावट मकबरे नुमा है? ये बीएड उन्नीस सौ छियानवे का प्रश्न है। इसके लिए ऑप्शन है गोगा जी, पाबू जी, हरबू जी या तेजा जी। तो इसका सही आंसर है option number A, Goga ji. Goga ji के मंदिर की बनावट मकबरे नुमा है क्योंकि इनके मुस्लिम पुजारी भी हैं और इनके मुस्लिम पुजारी चाइल कहलाते हैं। क्वेश्चन है, वीर तेजा जी के घोड़े का नाम क्या था? ये बीएड उन्नीस सौ पंचानवे का प्रश्न है। ऑप्शन है लीलागढ़, लीला, केसर या लीलाना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लीलन। यहाँ पे लीलाना लिखा गया है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी लीलन इसका सही आंसर है। आपको पता ही होगा लीला किसके घोड़े का नाम था, मैंने बताया था। आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में अभी करके बताएंगे कि लीला किसके घोड़े का नाम था। केसर मैंने बताया था पाबूजी के घोड़े का नाम था। तो आप अच्छे से देख लेंगे किसके घोड़े का क्या नाम था, काफ़ी कंफ्यूजिंग नेम्स होते हैं।
क्वेश्चन है, रायका रेवाड़ी जाति के आराध्य लोक देवता कौन है? ये क्वेश्चन एलडीसी 2013 में पूछा गया था। इसके लिए ऑप्शन है पाबू जी, गोगा जी, तेजा जी या हरबू जी। तो इसका सही आंसर है पाबू जी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन है, झुंझार जी कौन से जाति से संबंधित हैं? तो इसका ऑप्शन है ब्राह्मण, जाट, राजपूत या ओसवाल। ये थर्ड ग्रेड 2012 का क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा सी, राजपूत। ज़्यादातर जो लोक देवता हुए हैं वे राजपूत कुल से ही संबंधित रहे हैं। क्वेश्चन है, सांपों के देवता के रूप में पूजे जाते हैं। ये सेकंड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है रामदेव जी, तेजा जी, पाबू जी या देवनारायण जी। तो सांपों के देवता के रूप में गोगा जी और तेजा जी दोनों ही पूछे जा, पूजे जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गोगा जी ऑप्शन में कहीं नहीं है, तो आपके लिए जो ऑप्शन बच जा रहा है वो तेजा जी है, तो तेजा जी ही इसका आंसर हो जाएगा। गोगा जी को सांपों का देवता भी कहा जाता है और गोगा जी को गौ रक्षक देवता भी कहा जाता है। सांपों के देवता दो हो गए, गोगा जी और तेजा जी। इसी तरह से गौ रक्षक देवता भी दो हैं, गोगा जी और पाबू जी। गौ रक्षक के लिए जो एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है वो है गोपाल। गोपाल से आप जो गाय गाय को पालने वाला होता है, तो गाय को पालने वाला से ट्रिक बन रहा है गोपाल। गो से गोगा और पा से पाबू जी, यानी कि गोपाल में आपको गौ रक्षक के देवता का याद नाम याद हो जाएगा, गोगा जी और पाबू जी। क्वेश्चन है, रुनेचा क्यों प्रसिद्ध है? ये थर्ड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है बाबा रामदेव, गोगा जी, तेजा जी, पाबू जी। तो ये Baba Ramdev Ji के लिए प्रसिद्ध है। क्यों प्रसिद्ध है Baba Ramdev Ji के लिए? क्योंकि बाबा रामदेव का रुनेचा में भी मेला लगता है, तो इसीलिए Baba Ramdev Ji के लिए रुनेचा प्रसिद्ध है। क्वेश्चन है, सायू गांव में किस लोक देवता का विशाल मंदिर है? ये पटवारी 2011 में पूछा गया था। ऑप्शन है कल्ला जी, इल्लो जी, फत्ता जी या रूपनाथ जी। तो इसका सही आंसर है Fatta ji, option number C. Question है, लोक देवता पाबू जी के जीवन दर्शन के उपकारक लोक देवता के रूप में पूजे जाते हैं कौन? ये बीएड 2000 का प्रश्न है। इसके लिए ऑप्शन है ओसिया मोरजी, नैन जी, फजल या अमीर खुसरो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आसिया मोरजी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ये क्यों ये पूजे जाते हैं इस नाम से? क्योंकि आसिया मोरजी ने पाबू जी के जीवन पे पाबू प्रकाश नाम का एक ग्रंथ लिखा था और इसी के लिए इन्हें पाबू जी के जीवन दर्शन के उपकारक लोक देवता के रूप में पूजा जाता है। क्वेश्चन है, गांव-गांव खेजड़ी गांव-गांव गोगा कहावत में जिस संत का संबोधन हुआ है वे किस जिले में जन्मे हैं? तो आप इस कहावत में समझ ही पा रहे होंगे कि ये गोगा जी के बारे में संबोधन की गई है, तो गोगा जी का जन्म स्थान आपको बताना है। ये ग्राम सेवक 2018 का प्रश्न है और ये जो जिला है वो है चरू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए।
क्वेश्चन है, लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? ये आर ए एस और आर आई एस दो हज़ार बारह में पूछा गया था। इसका ऑप्शन है चुरू, बीकानेर, बाड़मेर या जैसलमेर। तो ये बाड़मेर में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ये मंदिर तिलवाड़ा के बाड़मेर में स्थित है। क्वेश्चन है, गोगा जी का धर कहाँ गिरा हुआ मिला? ये Rajasthan पुलिस उन्नीस सौ अंठानवे का क्वेश्चन है। ऑप्शन है शीर्ष मेड़ी, सिद्ध मेरी, गोगा मेरी या ददरेवा। तो उनका धर जहाँ गिरा हुआ मिला उसे अभी हम गोगा मेड़ी के नाम से जानते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा सी, गोगा मेड़ी इसका आंसर। सिर के साथ ये धर है और सिर कहाँ गिरा हुआ मिला था, तो वो जहाँ सिर मिला हुआ था गिरा हुआ उसे शीर्ष मेढ़ी, सिद्ध मेढ़ी भी कहते हैं, यानी कि शीर्ष मेढ़ी और सिद्ध मेढ़ी दोनों ही नाम से जाना जाता है, जो ददरेवा में पड़ता है। तो ददरेवा के शीर्ष मेरी या सिर सिद्ध मेढ़ी में सिर मिला और गोगा मेड़ी में धर मिला। क्वेश्चन है, एकमात्र लोक देवता जो कवि भी थे। ये बीएड उन्नीस सौ पंचानवे का प्रश्न है। ऑप्शन है गोगा जी, पाबू जी, रामदेव जी या हड़बू जी। तो इसका सही आंसर है option number C, Ramdev ji. Ramdev ji ने एक पुस्तक लिखी थी चौबीस बानियाँ, और इसमें उन्होंने कुछ कविताएं भी लिखी थी, तो इसी के लिए इन्हें कवि भी कहा जाता है। क्वेश्चन है, Rajasthan के वह लोक देवता कौन थे जिसने मोहम्मद गजनवी से युद्ध किया था? यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा गलत प्रिंट हो गया है, मैं क्वेश्चन रिपीट कर दे रहा हूँ। Rajasthan के वह वह लोक देवता जिसने मोहम्मद गजनवी से युद्ध किया था, ये Rajasthan पुलिस 2017 में पूछा गया था क्वेश्चन। इसके लिए ऑप्शन है गोगा जी, तेजा जी, रामदेव जी या मल्लीनाथ जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोगा जी। गोगा जी आपको याद रखने की अच्छी ट्रिक है, यहाँ पे गजनवी का ग और यहाँ पे गोगा जी का ग दोनों मैचिंग है, राइमिंग में आ रहा है, तो आप इस तरह से इसे ट्रिक कर सकते हैं। क्वेश्चन है, ऊँटों के देवता के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? ये थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया था। ऑप्शन है तेजा जी, गोगा जी, ईलो जी या पाबू जी। तो इसका आंसर हो जाएगा पाबू जी, यानी कि डी नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन है, भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ यानी कि जन्म दिवस पर डाक टिकट जारी किया है? ये क्वेश्चन Rajasthan पुलिस 2013 में पूछा गया था। इसका ऑप्शन है रामदेव जी, गोगा जी, तेजा जी या देवनारायण जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवनारायण जी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ये डाक टिकट 2 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को पाँच रुपए के डाक टिकट पे जारी किया गया था। क्वेश्चन है, तेजा जी का जन्म स्थान कहाँ है? ऑप्शन है परबतसर, खंडलाल, ददरेवा या कोलूमंड। आप देख सकते हैं यह परीक्षा थर्ड ग्रेड 2018 में पूछा गया, एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खंडलाल। और मैंने आपको बताया ही तेजा जी के घोड़े का नाम लीलन था।
क्वेश्चन है, लोक नाटक के रूप में पाबूजी की फड़ लोकप्रिय है, पाबूजी हैं क्या? ग्राम सेवक 2018 का ये प्रश्न है। इसके लिए ऑप्शन है संगीतकार, लोक देवता, इतिहासकार या देवता। तो ये लोक देवता हैं, इनकी पूजा की जाती है, तो इसका आंसर पाबूजी लोक देवता हैं ये हो जाएगा। और पाबूजी गौरक्षक देवता हैं, आपको ये भी याद रखना है। क्वेश्चन है, तेरह ताली नृत्य किस देवता की उपासना में किया जाता है? ये थर्ड ग्रेड 2013 के एग्जाम में पूछा गया था। इसके लिए ऑप्शन है गोगा जी, रामदेव जी, तेजा जी या मलिकनाथ जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामदेव जी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। रामदेव जी ने कमरिया पंथ चलाया था तथा रामदेव देव जी का जो मेला लगता है उसमें कामड़ जाति की महिलाएं तेरह ताली नृत्य करती हैं। क्वेश्चन है, लोक देवता रामदेव जी का वाहन क्या है या फिर उनके वाहन का क्या नाम है? यह क्वेश्चन जेल प्रभारी परीक्षा 2012 में पूछा गया था। इसके लिए ऑप्शन है लीलन, लीला सागर, केसर या लिली घोड़ी लीला। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नीली घोड़ी लीला। नीली घोड़ी जिसका नाम था लीला। इसके साथ ही कुछ और भी लोक देवता के वाहन आपको याद रखने जरूरी हैं, जैसे मांगलिया मेहा जी के घोड़े का नाम किरण काबड़ा था, पाबू जी के घोड़े का नाम केसर कालमी था, गोगा जी के घोड़े का नाम गोगा पीड़ था और तेजा जी के घोड़े का नाम लीलन था। आप यहाँ जो लीलन देख रहे हैं ये लीलन तेजा जी के घोड़े का नाम था और यहाँ पे केसर जो देख रहे हैं ये केसर कालमा ये पाबू जी के घोड़े का नाम था। क्वेश्चन है, Baba Ramdev Ji की माता का नाम क्या है? Baba Ramdev Ji की माता का नाम क्या है? ये बीएड 2004 का प्रश्न है और इसका ऑप्शन है नैना दे, नेतल दे, मैना दे या कमल दे। तो इसका सही आंसर है मैना दे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन है, गोगा जी का थान किस पेड़ के नीचे होता है? यह Rajasthan पुलिस 2007 का प्रश्न है। इसके लिए ऑप्शन है खेजड़ी, नीम, पीपल या अशोक। तो ये होता है खेजड़ी के वृक्ष के नीचे। इसका आंसर हो जाएगा ए, खेजड़ी। क्वेश्चन है, भूरिया बाबा गोमतेश्वर आराध्य देवता हैं किसके? ये ग्रेड सेकेंड ग्रेड 2010 की परीक्षा की क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन है मीनाओं के, गुज्जरों के, जाटों के या ब्राह्मणों के। तो ये मीनाओं के आराध्य देवता हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। भूरिया बाबा घोरवार के मीनाओं के आराध्य हैं। ये लोग कभी भी भूरिया बाबा की झूठी सौगंध नहीं खाते हैं और इनका प्रति वर्ष मेला लगता है सिरोही में। तो ये है इनकी जानने लो, जानने लायक बातें। तो दोस्तों ये थे Rajasthan ke lok देवताओं से जुड़े बहुत ही इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप इसे अच्छे से देख लें, नोट कर लें और इसे अच्छे से याद कर लें, क्योंकि ये हर बार एक या दो क्वेश्चन आपको रिपीट करेगा ही करेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।